हेलो दोस्तों, मैं Arvind Maurya स्वागत करता हूं अपने यूट्यूब चैनल Rasayan Classes में। आज के वीडियो हम डिस्कस करेंगे FBD के बारे में कि FBD क्या होती है एंड इनकी जो working principal and construction कैसे होती है, इन सब चीज़ों के बारे में डिस्कस करेंगे। तो आइए स्टार्ट करते हैं। FBD है, FBD क्या होता है? FBD एक Drying इक्विपमेंट होता है जो कि सॉलिड मटेरियल्स होते हैं पाउडर फॉर्म में, उनको ड्राई करने के लिए इसका यूज किया जाता है। ठीक है, इसका यूज किसके लिए किया जाता है? पाउडर फॉर्म में जो मटेरियल्स होते हैं उनको ड्राई करने के लिए FBD का यूज किया जाता है। इसका मोस्टली जो यूज होता है वो फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्रीज में किया जाता है। जो पाउडर फॉर्म में मटेरियल्स होते हैं उनको ड्राई करने के लिए फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्रीज में FBD का यूज किया जाता है। ठीक है, FBD का फुल नेम देखिएगा, इसका जो फुल नेम होता है वो होता है fluidised bed dryer. ठीक है, fluidised bed dryer इसका फुल नेम होता है। एंड इसका एक और नेम होता है fluid bed dryer. कहीं कहीं पे fluid bed dryer लिखा रहता है, तो आप कंफ्यूज मत होइएगा, दोनों एक ही चीज़ है। ठीक है, अब बात करते हैं किस प्रिंसिपल पे वर्क करता है। तो जो FBD होता है ये मटेरियल के फ्लूडाइजेशन के प्रिंसिपल पे वर्क करता है। ठीक है, ये मटेरियल के फ्लूडाइजेशन के प्रिंसिपल पे वर्क करता है। फ्लूडाइजेशन प्रोसेस में देखिए क्या होता है। फ्लूडाइजेशन प्रोसेस में हॉट एयर को क्या करते हैं, सॉलिड पार्टिकल्स यानी कि जो पाउडर फॉर्म में जो मटेरियल्स होते हैं उनसे पास कराया जाता है। वो जो मटेरियल होते हैं एक बाउल में रखा जाता है, उस बाउल के बॉटम से क्या करते हैं, हॉट एयर को पास कराते हैं, जिससे जो मटेरियल होता है वो ऊपर की उठता है फिर नीचे गिरता है। उससे होता क्या, जो हॉट एयर है वो मटेरियल जो मतलब मटेरियल के जो पार्टिकल्स हैं उनके डायरेक्ट कॉन्टेक्ट में आता है। और डायरेक्ट कॉन्टेक्ट में आता है तो क्या होता है कि उसमें जो मॉइस्चर होते हैं उनको हॉट एयर क्या करता है, रिमूव कर देता है, मतलब यानी कि हीट ट्रांसफर होती है और उसमें से जो मॉइस्चर होते हैं वो रिमूव होते हैं और हमारा मटेरियल क्या होता है, ड्राई हो जाता है। ठीक है, ये इस प्रिंसिपल पे वर्क करता है। अब बात करते हैं इसकी Construction के बारे में कि इसकी Construction कैसे होती है, कौन कौन से पार्ट्स होते हैं, उसके बाद इसकी वर्किंग आपको हम बताएंगे। ठीक है, तो इसके देखिएगा, इसमें एक सिलेंडर होता है, एक होलो सिलेंडर होता है। ठीक है, इस होलो सिलेंडर में क्या होता है, एक फिल्टर क्लॉथ लगा रहता है, एक फिल्टर क्लॉथ लगा रहता है या फिल्टर बैग आप बोल सकते हैं, जिसमें बहुत सारी फिंगर्स होती हैं। ठीक है, बहुत सारी फिंगर्स होता है। इसका स्क्रीन पे आपको फोटो दिख रहा होगा, उससे आप देख सकते हैं, रिलेट कर सकते हो, ऐसा होता है। और पूरे FBD का भी आपको स्क्रीन पे फोटो दिखता रहेगा, तो आप उससे देखते रहेंगे कि एक्चुअल में कैसे होता है, कैसे वर्क करता है। ठीक है, तो इसमें क्या होता है, एक फिल्टर क्लॉथ रहता है। इस फिल्टर क्लॉथ का जो मतलब होल होता है इतना छोटा होता है, इतनी छोटी इसमें छिद्र होते हैं कि उससे जो हमारा पाउडर फॉर्म में जो मटेरियल होता है वो पास नहीं होता, ओनली एयर पास हो सकती है। ठीक है, इतना छोटा रहता है। ठीक है, अब उसके नीचे देखिएगा, अब इस सिलेंडर के नीचे क्या होता है, एक डिटैचेबल बावल होता है, जो रेड कलर से आप देख रहे हैं ये डिटैचेबल बावल होता है। डिटैचेबल बावल यानी कि जो अलग हो सकता है। ठीक है, और उसका जो डिटैचेबल बावल का जो बॉटम होता है वो परफोरेटेड होता है, वो परफोरेटेड होता है, यानी कि उसमें क्या होता है, एक स्क्रीन लगी रहती है। जो स्क्रीन होती है बहुत ज़्यादा मेश नंबर की होती है, मतलब इतने छोटे छोटे इसमें होल होते हैं कि ये जो पाउडर फॉर्म में जो मटेरियल्स होता है वो हम पास नहीं होता है, ओनली इससे एयर पास हो सकती है। ठीक है, मटेरियल पास नहीं होगा, ओनली इससे एयर पास हो सकती है, इतनी छोटी इसमें होल्स होते हैं। ठीक है, और ये जो डिटैचेबल बावल होता है वो एक स्टैंड पे रहता है। देखिएगा ये जो आपको दिख रहा है ग्रीन कलर का स्टैंड है, और स्टैंड में देखिएगा क्या रहता है, व्हील्स लगा रहता है। व्हील मतलब पहिया लगा रहता है जो कि मूव कर सकता है, मतलब इसको हम बाहर निकाल सकते हैं फिर लगा सकते हैं, आसानी से इसको हम मूव करा सकते हैं, ठीक है, इस बावल को, ठीक। अब इस बावल के नीचे देखिएगा ये जो ब्लू कलर से हम शो किए हैं ये क्या होता है, डिटैच, ये फिक्स्ड बावल होता है, ये फिक्स्ड बावल होता है जो कि एक जगह पे फिक्स रहता है, ठीक। अब ये फिक्स्ड बावल क्या होता है, एक पाइप के थ्रू क्या रहता है, एक हीटर से कनेक्ट रहता है, एक हीटर से कनेक्ट रहता है। इस हीटर में क्या होता है, इस हीटर के अंदर कॉइल्स होती हैं जिसमें स्टीम को हम फ्लो कराते हैं, और इस हीटर के आगे क्या होता है कि स्क्रीन, एक फिल्टर, एयर फिल्टर लगा रहता है जो कि एयर को फिल्टर करने का काम करता है, ठीक। और इसके ऊपर देखिएगा, अभी अभी आपको वर्किंग समझाएंगे तो आपको समझ में आएगा। अभी हम Construction आपको बता रहे हैं कि कौन कौन से इसके पार्ट्स होते हैं। अभी ऊपर देखिए एक लाइन के थ्रू क्या रहता है, एक ब्लोअर कनेक्ट रहता है, ठीक है, क्या रहता है, एक ब्लोअर कनेक्ट रहता है, ठीक। अब बात कर, और एक चीज इसमें देखिए और क्या रहता है, एक कंट्रोल पैनल लगा रहता है, ठीक। इसमें क्या रहता है, एक कंट्रोल पैनल लगा रहता है जो कि इस FBD को ऑपरेट करते हैं कंट्रोल पैनल से, ठीक है। इसमें जो भी प्रोसेस हमें करना रहता है वो कंट्रोल पैनल से, इस पैनल से इसे हम ऑपरेट करते हैं, ठीक। अब बात करते हैं इसकी वर्किंग के बारे में, ये कैसे वर्क करता है, ठीक। क्या क्या होता है, जिस मटेरियल को हमें ड्राई करना रहता है, जो भी हमारा मटेरियल है उसे ड्राई करना रहता है, उसको क्या करते हैं, जो बाउल देख रहे हैं आप, इस बाउल को बाहर निकाल लेते हैं। उस बाउल में क्या करते हैं, उस मटेरियल को फीड कर देते हैं, ठीक है। फीड करने के बाद क्या करते हैं, इस बाउल को यहाँ पे ले जाते हैं, मतलब अंदर लगाते हैं, फीड करते हैं। इसको फीड करने के लिए देखिए क्या होता है कि यहाँ पे देखिए जो फिक्स्ड बाउल आपको बताएं, इसके ऊपर क्या रहता है, एक सॉकर टाइप में रहता है, सॉकर टाइप में लगा रहता है, ठीक है। जो कैसे वर्क करता है, देखिए जो कंट्रोल पैनल है, कंट्रोल पैनल में एक बटन रहेगी, उस बटन में जब बाउल को हम अप करेंगे तो क्या होता है, एयर के थ्रू, एयर के प्रेशर के थ्रू, ये एयर के प्रेशर कैसे होता है, एयर कंप्रेसर होते हैं जिससे एयर को कंप्रेस किया जाता है, और ये जो होता है एयर प्रेशर से ही वर्क करता है। तो एयर के प्रेशर के थ्रू क्या होता है, ये जो इसके ऊपर साकर होता है, साकर ऊपर उठता है और ये बावल क्या होता है, इसमें फिट हो जाता है, पूरा एकदम अच्छे से फिट हो जाता है। इसमें इधर ऊपर भी गैस्केट लगा रहता है, इधर भी गैस्केट लगा रहता है, ताकि कहीं से भी पाउडर बाहर ना निकल सके, ऐसे ये फिट हो जाता है, ठीक। अब ये फिट हो गया, उसके बाद क्या करते हैं हम, इसमें एक बटन रहेगी जिससे हम क्या करते हैं, ब्लोअर को स्टार्ट करते हैं, ठीक है, ब्लोअर को स्टार्ट करते हैं। अब जब ये ब्लोअर को स्टार्ट करते हैं तो होता क्या है, ब्लोअर क्या करता है, पार्शियली वैक्यूम क्रिएट करता है, जो कि देखिएगा इस लाइन से ऐसे होते हुए वैक्यूम क्या होगा, यहाँ तक आएगा, यानी कि यहाँ से एयर को सक करते हुए ब्लोअर इधर ले जाएगा और बाहर फेंकेगा। इसके बीच में जो प्रोसेस होता है वो आपको हम बता रहे हैं अब, ठीक है। अब ब्लोअर स्टार्ट किए, पार्शियली वैक्यूम क्रिएट हुआ, वो वैक्यूम इधर तक फैला, ठीक है। अब क्या रहता है, ये जो आप एयर फिल्टर देख रहे हैं, हीटर के बाहर जो एयर फिल्टर लगा रहता है, ठीक है, इस एयर फिल्टर क्या होता है, एटमॉस्फेरिक में खुला रहता है, ठीक है। अब यहाँ से क्या होता है, एयर सक होती है, एयर यहाँ से सक होती है, जो एयर सक होती है वो पहले एयर फिल्टर में जाती है। एयर फिल्टर में क्या होता है, वो एयर फिल्टर हो जाता है, जो एटमॉस्फेयर से एयर आती है उसको यहाँ पे फिल्टर करते हैं। आप जानते हैं कि जो एटमॉस्फेयर में जो भी एयर होती है उनमें क्या होता है कि बहुत सारे पार्टिकल्स होते हैं, जैसे धूल मिट्टी जो होते हैं, धूल के कण हो सकते हैं, बहुत से ऐसे पार्टिकल्स होते हैं जो कि अगर उसको हम फिल्टर नहीं करेंगे तो अंदर जाके क्या करेंगे, अब आप जानते हैं इसको फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री में यूज किया जाता है, तो फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्रीज में मोस्टली मेडिसिन ही बनते हैं। तो मेडिसिन में क्या होगा, ये पार्टिकल्स जाएंगे तो क्या करेंगे, उसे खराब करेंगे। तो हमें क्या करते हैं, यहाँ से केवल हमें फ्रेश एयर ही भेजना है, ठीक है। तो उसके लिए हम यहाँ पे एयर फिल्टर लगाते हैं। अब एयर फिल्टर क्या करता है, इस एयर को फिल्टर करके केवल फ्रेश एयर को आगे जाने देता है। अब यहाँ पे देखिए क्या होता है, एयर ये जो हीटर है, हीटर में कॉइल्स लगी रहती है, उसमें क्या होती है, स्टीम दी जाती है, हम स्टीम देते हैं। अब ये स्टीम देते हैं तो इसका टेम्परेचर इस जोन का हाई रहता है, जिससे एयर जब आता है तो इस कॉइल के कांटेक्ट में जब आता है तो वो हॉट हो जाता है, मतलब वो क्या होता है, एयर क्या होता है, हॉट हो जाता है। और इसका जो स्टीम मतलब इस एरिया का जो हमें टेम्परेचर मेंटेन रखना रहता है वो कंट्रोल पैनल से हम कंट्रोल करते हैं कि ये जो हमारा मटेरियल है कितने टेम्परेचर पे ड्राई होगा, उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे हम स्टीम देते हैं, क्लोज करते हैं, ऑन करते हैं, ऑफ करते हैं, मतलब उसी हिसाब से यहाँ पे हम टेम्परेचर मेंटेन रखते हैं, वहाँ से जो हॉट एयर हमारी क्रॉस होती है, ठीक है। अब क्या हुआ, यहाँ से हॉट एयर क्या होती है, इस जो फिक्स्ड बाउल है इस फिक्स्ड बाउल में आएगी, और फिक्स्ड बाउल से होते हुए क्या होगा कि आपको बताएं परफोरेटर होता है, यानी कि यहाँ पे स्क्रीन लगी रहती है। अब यहाँ से क्या होगा, ये ऊपर की ओर उठेगी, तो ऊपर उठती क्या होती है, अपने साथ ये मटेरियल को भी ऊपर उठाती है। जो मटेरियल होता है इसमें वो उस मटेरियल क्या होता है, ऊपर की ओर उठते हैं, ऐसे ऊपर उठते हैं, ऐसे ऊपर उठते हैं, गिरते हैं, ठीक है। जब ये ऊपर उठते हैं तो जो हॉट एयर होती है उनके डायरेक्ट कॉन्टैक्ट में आती है, एक एक मटेरियल के कॉन्टैक्ट में आती रहती है, ठीक है। जिससे क्या होता है, उसमें हीट ट्रांसफर होता है और उस मटेरियल के जो हीट होती है, मतलब यानी कि जिसमें मॉइस्चर होते हैं उनको क्या करते हैं, वो रिमूव कर देते हैं, ठीक है। और मटेरियल हमारा ड्राई होता जाता है। और ये जो एयर होती है, ऐसे जो फिंगर होती है, देखिए फिंगर्स होते हुए बाहर ऐसे निकलेगी, यहाँ से बाहर निकलेगी इसमें, और इसमें जो मटेरियल होता है, मटेरियल इसमें चिपकता जाएगा लेकिन बाहर नहीं निकलेगा। इसमें इतना छोटा छिद्र होता है कि केवल मटेरियल इसमें रह जाता है, बाकी एयर जो होती है, एयर तो बाहर निकलती है लेकिन मटेरियल बाहर नहीं निकलता। ये जो मटेरियल होता है इस फिंगर में चिपकता जाता है और कुछ गिरते रहते हैं, ऐसा होता रहता है, इसमें साइकिल चलता रहता है, ठीक है। और जो हमारी एयर होती है वो यहाँ से निकल के, यहाँ से निकलते हुए इस ब्लोअर से आती है, ब्लोअर से बाहर एटमॉस्फेयर में निकल जाती है, ठीक है। और यहाँ से क्या होता है, हमारा प्रोडक्ट ड्राई होते रहता है। और ये जो हमारा, ये आप देख रहे हैं फिल्टर क्लॉथ होता है, ये भी मूवेबल होता है, मतलब अप डाउन होता है। इसमें टाइमिंग रहता है, जैसे 15 मिनट 20 मिनट पे क्या होता है, इसमें सेकिंग होती है। सेकिंग मतलब ये हिलता है, ठीक है, मतलब ऊपर नीचे की ओर होता है। ऑटोमेटिक क्या होगा, नीचे आएगा ऊपर जाएगा, जिससे इसमें जो मटेरियल होते हैं वो नीचे झड़ जाते हैं, ठीक है, मतलब जो पाउडर होते हैं वो नीचे झड़ जाते हैं, ठीक। उसके बाद इसमें एक और बटन रहता है जो मैन सेकिंग के लिए, मैन सेकिंग मतलब मैनुअली उसको सेक करना रहता है, मतलब हिलाना रहता है, तो उसको हम बटन दबाते हैं तो ऑटोमेटिक जिस समय हमें हिलाना रहता है, जैसे मान लीजिए अब अनलोडिंग करना रहता है हमें इसका, जैसे मटेरियल मान लीजिए ड्राई हो गया, पूरा मटेरियल ड्राई हो गया, तो इसमें कुछ मटेरियल फंसे रहेंगे, तो उस कंडीशन में क्या करते हैं, यहाँ से बटन हम टिपते हैं तो उससे क्या होता है, एयर जो होता है, एयर के प्रेशर से क्या होता है, यहाँ पे सॉकर लगा रहता है, तो उससे ये जो हमारा फिल्टर बैग है वो कनेक्ट रहता है। वो सॉकर जब ऊपर उठता है नीचे होता है, उससे ये भी क्या होता है ऊपर नीचे की ओर ऊपर उठता है, जिससे जो मटेरियल इसमें फंसा रहेगा वो बाउल में गिर जाता है। उसके बाद यहाँ से हम क्या करते हैं, यहाँ से प्रेशर को रिलीज करते हैं तो ये सॉकर नीचे आता है, ठीक है, सॉकर नीचे आता है तो उसके बाद आसानी से इस बाउल को हम बाहर निकाल लेते हैं और मटेरियल जो होता है हमें हम अनलोड कर लेते हैं, ठीक है। इस प्रकार से ये वर्क करता है FBD, ठीक। तो I hope आप समझ गए होंगे कि FBD कैसे वर्क करता है, कैसे इसमें मटेरियल को ड्राई किया जाता है।